Hello sales, कैसे हो आप सब? I hope सब बहुत अच्छे होंगे। तो मैं हूं आपकी अपनी Khushboo ma'am, biology master teacher at Vedantu. तो अगेन मैं आपके लिए लेकर आई हूं Sprint X का लेक्चर 2, जिसमें आज सिर्फ और सिर्फ हम respiration से रिलेटेड सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस डिस्कस करने वाले हैं। और मैं बता दूं कि ये मैंने सारे क्वेश्चंस को 4 राउंड्स में डिवाइड कर दिया है। तो पहला राउंड तो हमारा कूल ऑफ राउंड होता है, उसके बाद हमारा कूल डाउन सा राउंड होता है, उसके बाद आइसी कोल्ड आता है और उसके बाद फ्रीजिंग। मतलब कि हम नॉर्मल लेवल्स बढ़ाने वाले हैं क्वेश्चंस के, easy, medium, difficult and very hard वाले क्वेश्चंस पढ़ने वाले हैं। तो जल्दी से अपनी सीट की पेटी बांध लीजिए, हम अपना सेशन स्टार्ट करेंगे किसके साथ? एक डोज ऑफ मोटिवेशन के साथ। तो देख लेते हैं कि हमारा डोज ऑफ मोटिवेशन है क्या। Difficult roads often lead to the beautiful destination. Exactly, जो आप अभी मेहनत कर रहे हो वो भले डिफिकल्ट लग रही होगी आपको, लेकिन एट the end जब आपका रिजल्ट आएगा ना, वो जब आपके चार लोग बोलेंगे कि बस यही हमारा टॉपर है, तो वो जो टॉपर वाली फीलिंग आएगी ना, ओ my God, बस वो यहाँ से आपको यहाँ पहुंचा देने वाली है। तो इसीलिए हमें क्या करना है, डिफिकल्ट रोड से घबराना नहीं है, अपने ब्यूटीफुल डेस्टिनेशन के ऊपर एम करना है और सिर्फ और सिर्फ हार्ड वर्क और स्मार्ट वर्क करते रहना है। चलो नेक्स्ट जो है वो है मेरा शेड्यूल ऑफ the week. जिसके पास ये नहीं है वो उसका स्क्रीनशॉट ले सकता है, ठीक है। तो आज हमारा क्या है, Sprint X है 10 अगस्त पे, लेक्चर 2 है हमारा ये लाइफ प्रोसेस का respiration, ठीक है। तो मेक श्योर कि आप लोग स्टार्ट से लेकर एंड तक बने रहो, क्योंकि एंड में तो बहुत धमाकेदार सा क्वेश्चन आपके लिए है जो कि प्रीवियस ईयर में आ चुका है। तो मेक श्योर कि आप स्टार्ट से लेकर एंड तक पूरा सेशन अटेंड करो। और ये है आपका Sprint X का शेड्यूल, जिसमें एक 11 अगस्त को भी आपका एक और स्प्रिंट है ट्रांसपोर्टेशन का। चलो moving forward to our round 1, जो कि है कूल ऑफ। थोड़ा सा कूल ऑफ हो जाते हैं हम, थोड़ा सा अपने आप को फ्लेक्स करते हैं कि हमें तो लाइफ प्रोसेस चैप्टर आता है। तो इस फ्लेक्स के साथ हम अपना फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, और जिसके लिए मैंने आपको सिर्फ 30 सेकेंड्स का टाइम दिया है। चलो जल्दी से मुझे बताओ, the breathing and the respiration in woody stem of a plant takes place through which part? तो वुडी स्टेम जो होती है वो रेस्पायर कैसे करती है, किस पार्ट से करती है, आपको इसका आंसर देना है। I hope सबको ये आंसर तो पक्का पता होगा भाई। अब फ्लेक्स मार रहे हैं, कूल ऑफ का फ्लेक्स मार रहे हैं, हमें आता है भाई respiration. क्या होना चाहिए?
ए, बी, सी या डी? यस एग्जैक्टली, बहुत सारे लोगों ने मुझे कमेंट सेक्शन में आंसर बिल्कुल सही दिया है, जो कि है लेंटिसेल्स हमारा। एग्जैक्टली लेंटिसेल्स ऐसा स्ट्रक्चर होता है जो वुडी स्टेम्स में प्रेजेंट होता है, जिसके थ्रू हमारी वुडी स्टेम क्या करती है, रेस्पायर करती है। चलो moving on to the next question. Again मैंने आपको सिर्फ 30 सेकेंड्स दिए हैं, तो मेक श्योर कि आप वो 30 सेकेंड्स में ये कर रहे हो। Transpiration is not affected by which of the following factor. कौन सा ऐसा फैक्टर है जो ट्रांसपिरेशन के रेट को अफेक्ट नहीं करता है? सोचो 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 सोचो, क्या हो सकता है? सोचो सोचो, ट्रांसपिरेशन। <laughs> मैं गाना गाने वाली थी लेकिन मैंने कट कर दिया वो गाना, छोड़ो कोई बात नहीं, हो जाता है। तो yes, exam answer is chlorophyll. Temperature increase होगा, ट्रांसपिरेशन इंक्रीज हो जाएगा। विंड की वेलोसिटी, हवा बहुत तेज चलेगी तब भी ट्रांसपिरेशन ज्यादा हो जाए। ह्यूमिडिटी ज्यादा होती है तो ट्रांसपिरेशन का रेट कम हो जाता है। इसको आप कपड़े सुखाने के एग्जाम्पल से याद कर सकते हो। कपड़े हमारे धूप में बहुत जल्दी सूखते हैं जब टेम्परेचर ज्यादा होता है, हवा बहुत ज्यादा चल रही होती है तब भी हमारे कपड़े सूख जाते हैं। लेकिन अगर एटमॉस्फेयर में ह्यूमिडिटी बहुत ज्यादा होती है तो हमारे कपड़े जल्दी नहीं सूखते। तो ऐसे ही ट्रांसपिरेशन में भी होता है। और क्लोरोफिल का ट्रांसपिरेशन से तो कोई रोल नहीं, हम यहाँ फोटोसिंथेसिस की बात करते हैं तब यहाँ पे रोल होता। चलो moving on to the next question, जो कि है हमारा during exhalation, some amount of air still remains in the lungs. This is called. बहुत सारे बच्चों ने मुझसे ना ये क्वेश्चन पूछा था, मैंने उसका आंसर भी आपको दिया था। I hope ये आंसर आपको आता होगा। तो बस आपके पास 30 सेकेंड्स है, देखिए कितना फास्ट फॉरवर्ड भाग करके आप ये आंसर मुझे देते हो। क्या हो सकता है इसका आंसर? ए, बी, सी या डी? देखें देखें देखें, तो इसका आंसर क्या होगा? Here ends are 30 seconds, तो आंसर है रेसिडुअल वॉल्यूम। जब भी हम इनहेल और एक्सहेल करते हैं तो कुछ बहुत अमाउंट हमारी लंग्स में और रहती है, वो उसी वॉल्यूम ऑफ एयर को ही हम रेसिडुअल वॉल्यूम बोलते हैं, जिसकी वजह से हमारे लंग्स कोलैप्स भी नहीं करते, हमारी इवन ट्रेकिया भी कोलैप्स नहीं, सॉरी लंग्स कोलैप्स नहीं करते हैं, बस वो रेसिडुअल वॉल्यूम की वजह से ऐसा होता है। Next, moving on to the next question, जो कि है in order to produce carbon dioxide, water and energy, pyruvate must be broken down. This reaction takes place in which organelle? ये मैंने कल ही आप लोगों को respiration रिवाइज करते टाइम बताया था कि कौन सा टाइप का रेस्पिरेशन है ये, एरोबिक रेस्पिरेशन। और एरोबिक रेस्पिरेशन किस ऑर्गेनल में होता है? इतनी बड़ी हिंट दे दी भाई मैंने तुम लोगों को। Yes, exactly. It takes place in the mitochondria, which is known as the powerhouse of the cell, और ये ATP का प्रोडक्शन करता है और माइटोकॉन्ड्रिया में ही ये सेल्यूलर रेस्पिरेशन होता है। Moving on to the next question, which is plant root absorbs water from the soil in the following ways. Plant की जो रूट्स होती हैं वो सॉइल में से वाटर किस तरीके से एब्जॉर्ब करती हैं, कोई मुझे बता सकता है इसका आंसर?
Physical force, transpiration, osmosis या डिफ्यूजन के through. In the following way, diffusion होता है, ऑस्मोसिस होता है, ट्रांसपिरेशन होता है या फिजिकल फोर्स होता है, क्या होता है? यस एग्जैक्टली, वाटर है तो हमारा क्या हो रहा होगा? ऑस्मोसिस। रूट्स में पानी का कंसंट्रेशन कम होता है, सॉइल में पानी का कंसंट्रेशन ज्यादा होता है, तो वाटर कहां से कहां मूव कर रहा होता है? From high concentration to the low concentration. Exactly, the process is known as osmosis. अब थोड़ा सा हमने फ्लेक्स मार ही ली है तो अब हम थोड़ा सा कूल डाउन हो जाते हैं कि बस हमारी बहुत फ्लेक्स हो गई है, तो अब हमारा थोड़ा सा ना फ्लेक्स को कम करने का राउंड आ गया है। क्यों? क्योंकि अब यहाँ से आ रहे हैं आपके थोड़े से मीडियम लेवल वाले क्वेश्चन। अब मैं ये देखूंगी कि ये मीडियम वाले लेवल क्वेश्चन में आप कितना फ्लेक्स मारते हो। देखें देखें देखें, I hope सब फ्लेक्स तो जरूर मारेंगे, और जिसको जिसको आंसर आता होगा वो मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएगा। Okay, don't forget to comment on these questions. This नहीं बोलूंगी, ठीक है। चलो moving on to the round 2 जो कि है कूल डाउन। तो a fish heart has how many chambers? तो एक फिश के हार्ट में कितने सारे चैम्बर्स होते हैं, कोई मुझे बता सकता है? अच्छा, फिश किससे रेस्पायर करती है? गिल्स के थ्रू, ठीक है, लेकिन उसमें कितने चैम्बर्स होते हैं, उनके उसके हार्ट में कितने चैम्बर्स होते हैं, कोई मुझे बता सकता है? 2, 3, 4 या सिंगल चैम्बर? एक सिंगल चैम्बर भी होता है क्या? Yes exactly, the fish heart has 2 chambers. ये 2 चैम्बर्स होने की वजह से ना इसमें ऑक्सीजनेटेड और डीऑक्सीजनेटेड ब्लड मिक्स मैच भी हो जाता है। जैसे हमारे में 4 चैम्बर्स हैं, मिक्स मैचिंग नहीं होती है ब्लड की, डीऑक्सीजनेटेड और ऑक्सीजनेटेड ब्लड की, लेकिन हार्ट में, फिश के हार्ट में हो जाती है क्योंकि सिर्फ 2 ही चैम्बर्स प्रेजेंट होते हैं उसमें। चलो moving on to the 2 marker question, जिसके लिए मैंने आपको सिर्फ 1 मिनट का टाइम दिया है, तो मुझे जल्दी से इसका आंसर बताओ कि explain why plants have low energy needs as compare to the animals. Plant में एनर्जी की रिक्वायरमेंट कम क्यों होती है एनिमल्स के कंपैरिजन में? कोई मुझे इसका आंसर बता सकता है? सोचो सोचो क्या हो सकता है। बहुत सारे पॉइंट्स हैं, मैंने आपको ये बताया भी है इवन। देखें मुझे कौन कौन ये बच्चा बता पाता है और कौन कौन इस बात का फ्लेक्स मार सकता है कि मुझे तो आता है ये चैप्टर, मैं तो मस्त करके आऊंगी ये चैप्टर भाई। यस एग्जैक्टली। तो प्लांट क्या ना बेसिक प्रोसेस उसमें लैक करता है किसका? लोकोमोशन का। प्लांट इधर से उधर मूव नहीं कर सकते हैं, जैसे कि हम अपने पैरों को चला करके मूवमेंट दिखा सकते हैं, प्लांट्स में ऐसा नहीं होता है, जिसकी वजह से उनकी एनर्जी की रिक्वायरमेंट कम हो जाती है। अपार्ट फ्रॉम this उनका जो पूरा बॉडी है ना, प्लांट का जितने भी पार्ट्स होते हैं, ब्रांचिंग होती है, स्टेम्स, लीव्स, बार्क, वो सब रेस्पायर कर रहे होते हैं, तो किसी को भी इतनी एनर्जी की रिक्वायरमेंट नहीं होती है रेस्पिरेशन करने के लिए भी और इवन ऑक्सीजन के लिए भी। तो प्लांट्स ये बेसिक प्रोसेस लैक करते हैं लोकोमोशन का, जिसकी वजह से वो इधर उधर मूव नहीं कर पाते फूड का, क्योंकि वो अपना खाना तो खुद प्रिपेयर करें, इसीलिए उनकी एनर्जी रिक्वायरमेंट क्या होती है, लो होती है। बस ये एक सिंपल सा इसका क्या था, रीजन था। I know सबको पता था। चलो moving on to the next question, जो कि है हमारा 3 मार्कर क्वेश्चन। 3 मार्कर क्वेश्चन और 5 मार्कर क्वेश्चन सबसे मार्क्स गेनिंग क्वेश्चंस होते हैं, और इसके लिए मैंने आपको स्प्रिंट का टाइम सिर्फ 2 मिनट का दिया है। देखें मुझे कौन 2 मिनट में सॉल्व करके दिखाता है। State the 3 common features of all the respiratory organs present in the animals. आपको 3 कॉमन रीजंस बताने हैं, 3 कॉमन ऐसे फीचर्स बताने हैं जो हमारे सारे एनिमल्स में रेस्पिरेटरी ऑर्गन को लेकर के कॉमन हैं। तो देखिए कौन कौन मुझे इसका आंसर बता पाता है, वो भी 2 मिनट के अंदर, 2 मिनट, 2 मिनट्स, 2 मिनट्स वाली मैगी की तरह, 2 मिनट्स वाली मैगी की तरह कौन मुझे इसका आंसर बता पाता है। देखें, yes exactly the answer is this कि जितने भी रेस्पिरेटरी ऑर्गन्स होते हैं एनिमल्स में, उनका सरफेस एरिया हमेशा लार्ज होता है। लार्ज इसलिए होता है ताकि ज्यादा से ज्यादा ऑक्सीजन वो इनहेल कर सके और ज्यादा से ज्यादा एनर्जी क्या कर सके, प्रोड्यूस कर सके। उसके बाद उनकी जो सरफेस होती है, उनकी जो सेल वॉल वगैरह होती है, उनकी मेम्ब्रेन जो होती है वो हमेशा थिन और डेलिकेट होती है, पतली होती है, ताकि उसमें से एयर का डिफ्यूजन ईजिली हो सके। क्या हो सके, ईजिली हो सके। और वो बहुत ही डीपली सिचुएटेड होती है बॉडी के अंदर, मतलब आप उसको बाहर से फील नहीं कर सकते हो। आप उसका जो सिचुएशन होता है, उसकी जो लोकेशन होती है वो काफी डीप सीटेड होती है। उसके बाद उनमें जो ब्लड सप्लाई होता है ना वो बहुत अच्छा होता है। मतलब आप जो एल्वियोलाई देखोगे ना हमारे ऑर्गन्स में भी, तो वो एल्वियोलाई ना पूरी ब्लड वेसल से सराउंडेड होती हैं, वो कैपिलरी से सराउंडेड होती हैं, जिसकी वजह से ना उसमें रिच ब्लड सप्लाई होती है और वो क्या करती हैं, अच्छे से एक्सचेंज ऑफ गैसेस परफॉर्म कर सकती हैं। ये ही 3 कॉमन फीचर्स हमारे सारे एनिमल्स के रेस्पिरेटरी ऑर्गन्स में। पहला कि थिन सरफेस एरिया होता है, दूसरा लार्ज सरफेस एरिया होता है, और तीसरा ये होता है कि रिच ब्लड सप्लाई होती है, जिससे डिफ्यूजन ऑफ गैसेस ब्लड के थ्रू इजीली हो सके और वो ऑक्सीजन आपकी पूरी बॉडी में इजीली ट्रांसपोर्ट भी हो सके। चलो moving on to the next question कि what are the differences between aerobic and anaerobic respiration. इसके लिए सिर्फ आपके पास 3 मिनट का टाइम है स्प्रिंट का, और आपको मैं बता दूं कि ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चंस में से एक क्वेश्चन है ये रेस्पिरेशन से, तो बिल्कुल भी भूलना नहीं डिफरेंसेस वाले क्वेश्चन अपने चैप्टर्स में। बायो में ना डिफरेंसेस वाले क्वेश्चंस और डायग्राम रिलेटेड क्वेश्चन सबसे ज्यादा पूछे जाते हैं, तो इसको तो बिल्कुल मत छोड़ करके जाना, गलती से भी मत छोड़ कर के जाना। अगर आपको मार्क्स अपने कटवाने हैं तो आप छोड़ के जा सकते हो, ये आप ही की रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी, मेरी नहीं होगी भाई, पहले बता देनी मैंने तो आपको इसके लिए क्या किया था, आगाह किया था कि बेटा पढ़ के जाना, बट आप पढ़ के नहीं गए।
3 minutes, 3 minutes, 3 minutes, you have only 3 minutes. Yes, तो क्या होता है एरोबिक रेस्पिरेशन जो होता है वो किसकी प्रेजेंस में होता है? ऑक्सीजन की। एरोबिक का मतलब ही होता है O2 की प्रेजेंस, जबकि एनारोबिक होता है O2 की एब्सेंस। तो एरोबिक रेस्पिरेशन O2 की प्रेजेंस में, ऑक्सीजन की प्रेजेंस में हो रहा है। Anaerobic respiration absence of oxygen हो रहा है। जबकि जो एरोबिक रेस्पिरेशन होता है ना, इसमें फूड कंप्लीटली ब्रेक डाउन हो जाता है रेस्पिरेशन के टाइम पे, लेकिन इसमें जो ब्रेक डाउन होता है फूड का वो पार्शियली होता है, आधा टूटता है आधा नहीं टूटता है। इसमें जो एंड प्रोडक्ट्स होते हैं एरोबिक रेस्पिरेशन में वो क्या क्या होते हैं? कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर और एटीपी। एटीपी का भी जो अमाउंट होता है ना वो कितना होता है? 38 एटीपी रिलीज होते हैं आपके, 38 एटीपी। जबकि इसमें एंड प्रोडक्ट क्या होता है? एथेनॉल होता है और आपका कार्बन डाइऑक्साइड होता है प्लस एटीपी होता है। और अगर हमारे मसल्स में हो रहा होता है एनारोबिक रेस्पिरेशन तो लैक्टिक एसिड प्लस एनर्जी होती है। लेकिन इसमें जो एनर्जी रिलीज होती है ना एटीपी के फॉर्म में वो सिर्फ 2 होती हैं, सिर्फ 2। देख रहे हो कौन एफिशिएंट होगा? 38 एटीपी एफिशिएंट होगा कि 2 एटीपी एफिशिएंट होगा? तो ऑब्वियस सी बात है 38 एटीपी, भाई एनर्जी ज्यादा चाहिए तो हमें एटीपी भी ज्यादा प्रोड्यूस करना पड़ेगा। इसीलिए हमारे human beings aerobic respiration perform करते हैं। एरोबिक रेस्पिरेशन में जो अमाउंट ऑफ एनर्जी होती है वो कंसिडरेबल होती है, कंसिडरेबल मतलब अच्छी खासी अमाउंट होती है एनर्जी की। और जबकि एनारोबिक रेस्पिरेशन में एनर्जी की अमाउंट कम होती है। मैंने अभी बताया सिर्फ 2 एटीपी प्रोड्यूस होते हैं और इसमें 38 एटीपी प्रोड्यूस होते हैं। तो कौन एफिशिएंट हुआ हमारा? एरोबिक रेस्पिरेशन। इसीलिए most of the human beings और एनिमल एरोबिक रेस्पिरेशन परफॉर्म करते हैं। चलो moving on to the next question की draw a well labelled diagram of the respiratory system. तो अब आप लोग 5 नंबर का क्वेश्चन है और सिर्फ 5 मिनट दे रही हूं तुम लोगों को, तो जल्दी से मुझे ये डायग्राम ड्रॉ करके दिखाओ। मतलब मुझे कैसे दिखाओगे, अपनी नोटबुक पे ड्रॉ करो कि देखो तुम लोगों को डायग्राम ये बनाना आ रहा है कि नहीं आ रहा है। कौन सा डायग्राम? रेस्पिरेटरी सिस्टम का, जिसमें लंग्स आ जाएंगे, एल्वियोलाई आ जाएगी, ट्रेकिया आ जाएगा, ब्रोंकियोल्स आ जाएगी, ब्रोंकाई आ जाएगी, ठीक है, आपकी ये सब कुछ आ जाएगी। तो मेक श्योर कि आप लोग ये डायग्राम बना रहे हो और सिर्फ 5 मिनट का टाइमिंग है। टिक टिक 1, ओनली 5 मिनट्स, ओनली 5 मिनट्स। देखें कौन कौन इस डायग्राम को 5 मिनट के अंदर बना पाता है। 5 मिनट डायग्राम के लिए बहुत कम टाइम होता है, लेकिन अपनी घड़ी में टाइम सेट करके 5 मिनट लो और डायग्राम को ड्रॉ करो, ठीक है। देखो कौन कौन मुझे ये डायग्राम ड्रॉ करके दिखा रहा है। यस यस यस, तो क्या है डायग्राम हमारा? अब हमारा ह्यूमन रेस्पिरेटरी सिस्टम कहाँ से स्टार्ट होता है? नॉस्ट्रल से स्टार्ट होता है। ये होती है हमारी नॉस्ट्रल्स। नॉस्ट्रल्स क्या होती हैं? ये दो पैसेज जो आप देख रहे हो ना नाक के अंदर, ये दो होल्स, इनको ही नॉस्ट्रल्स बोलते हैं। इसके अंदर क्या होता है? नेजल पैसेज होता है। ये नेजल पैसेज के बिहाइंड में, नेजल पैसेज के पीछे ना नेजल कैविटी प्रेजेंट होती है, जिसमें म्यूकस और हेयर लाइक स्ट्रक्चर प्रेजेंट होते हैं कि अगर गलती से आपका कोई बैक्टीरिया वगैरह या डस्ट वगैरह चली गई तो वहां पे ट्रैप हो जाती है, ठीक है। तो जब एकदम से स्नीजिंग आती है, खांसी आती है, तो वो आपके डस्ट बाहर निकल जाते हैं। फिर आता है आपका फेरिंग्स और फिर आता है ट्रेकिया। ये ट्रेकिया जो होता है ना, इसमें रिंग्स ऑफ कार्टिलेज प्रेजेंट होते हैं। ये कार्टिलेज की जो रिंग्स होती है ना, ट्रेकिया को कोलैप्स करने से बचाती हैं, ठीक है। किसमें प्रेजेंट होती है? ट्रेकिया में। ये ट्रेकिया फिर फर्दर डिवाइड हो जाता है ब्रोंक्योल्स में। देखो हुआ ब्रोंकाई में दो ब्रोंकाई होती हैं, सॉरी <clears throat> दो ब्रोंकस होते हैं आपके, ये दो, और उसके बाद वो फर्दर ब्रोंक्योल्स में ब्रेक डाउन हो जाते हैं और उसमें ब्रोंक्योल्स में लास्ट में क्या प्रेजेंट होता है? एल्वियोलाई आपका। तो कहाँ से स्टार्ट होता है हमारा रेस्पिरेटरी सिस्टम? नोस्ट्रिल से, फिर नेजल पैसेज, फिर नेजल कैविटी, फिर फेरिंग्स, फिर लेरिंग्स आपका, फिर ट्रेकिया, फिर ब्रोंकाई, फिर लंग्स और फिर ब्रोंक्योल्स। और ब्रोंक्योल्स में क्या प्रेजेंट होता है? एल्वियोलाई, और एल्वियोलाई में बहुत सारी ब्लड कैपिलरीज प्रेजेंट होती है। तो आपको मैं एक बात बता दूं, आज रात 9 बजे ना मैं आप लोगों का ऐसा ही डायग्राम का सेशन लेने वाली हूँ, ठीक है, जिसमें मैं लाइफ प्रोसेस के सारे डायग्राम्स को आपको बना करके दिखाऊंगी। तो मेक श्योर ना वो सेशन आप जरूर अटेंड करो और अपने नोटबुक और पेन लेकर के रखना, ताकि मेरे साथ ड्रॉ करो तो आप लोगों के डायग्राम की प्रैक्टिस भी हो जाएगी। इससे बड़ी बात और क्या हो सकती है, ठीक है। तो इसी तरीके से आपको डायग्राम ड्रॉ करना और इसी तरीके से चार्ट भी बना करके आना, ताकि 5 में से 5 नंबर मिल जाए आप लोगों को, ठीक है। चलो डायग्राम वाले क्वेश्चन ना सबसे अच्छा मार्क्स दिलाते हैं। चलो तो एक काम करो, थोड़ा सा कॉफी ब्रेक ले लेते हैं हम, थोड़ा सा चिल आउट कर लें कोल्ड कॉफी के साथ। और भाई जिसको, मेरे बहुत सारे बच्चों को देसी चाय पसंद है, तो आप लोगों के लिए मैं एक देसी चाय बना देती हूँ, ठीक है। अदरक और क्या था उसके साथ, इलायची के साथ, ये आप लोगों के लिए एक देसी चाय है। तो ये देसी चाय पीना मत भूलना, मैम ने सिर्फ और सिर्फ अपने सेल्स के लिए बनाई है, ठीक है, आप सबके सेल्स के लिए बनाई है। तो ये चाय पी लेना। ये चाय पीने के बाद ना फिर हम चलेंगे अपने आइसी कोल्ड रीजन के ऊपर। अब भाई थोड़ी सी गर्मी ले लो आप लोग चाय पी करके, ताकि आइसी कोल्ड रीजन में आपके पसीने ना छूटे भाई, समझे। <laughs> चलो I hope सबने हमारी देसी चाय पी ली होगी और जिसको कॉफी पसंद होगी उसने कॉफी भी पी ली होगी। तो moving forward to our next round which is round 3। ओफो, आइसी कोल्ड राउंड है भाई, रेडी रहना, सीट की पेटी बांध लो। तो here comes your first question कि, और वो भी 3 मार्कर क्वेश्चन है, 2 मिनट का टाइम दे रही हूं बस। How are the lungs design to maximise the area for exchange of gases? Lungs किस तरीके से डिजाइन है जिसकी वजह से उसमें एक्सचेंज ऑफ गैसेस बहुत एफिशिएंटली होती है और बहुत ज्यादा एक्सेस अमाउंट में हो सकती है। तो इसका रीजन क्या है जिसकी वजह से लंग्स बहुत ज्यादा अमाउंट ऑफ एयर इनहेल और एक्सहेल कर सकता है, एब्जॉर्ब कर सकता है? कौन कौन मुझे बता सकता है इसका रीजन? सिर्फ 2 मिनट का टाइमिंग है, जल्दी जल्दी सॉल्व करो इसको।
Yes, the answer is alveoli. हमारा जो लंग्स है ना वो एक ट्री लाइक स्ट्रक्चर होता है। ये ट्री लाइक स्ट्रक्चर में ना ट्रेकिया आता है, फिर दो ब्रांचेस में डिवाइड हो जाता है, वो ब्रांचेस फर्दर बहुत सारी ब्रांचेस में डिवाइड हो जाते हैं और उसमें एंड में क्या प्रेजेंट होता है? एल्वियोलाई। ये एल्वियोलाई जो होते हैं ना आपके ऐसे स्ट्रक्चर होते हैं जो आपकी ज्यादा से ज्यादा एयर को एब्जॉर्ब कर सकते हैं, एक्सचेंज ऑफ गैसेस कर सकते हैं। ये जो वॉल्स ऑफ एल्वियोलाई है ना ये एक्सट्रीमली थिन होती हैं, बहुत ही ज्यादा पतली होती है। अभी हमने फीचर्स में पढ़ा कि अगर थिन और डेलिकेट स्ट्रक्चर होता है, सरफेस होता है ये रेस्पिरेटरी सिस्टम में, तो गैसेस का एक्सचेंज बहुत एफिशिएंटली होता है। इसीलिए एल्वियोलाई की जो वॉल होती है वो एक्सट्रीमली थिन होती है और बहुत सारे ब्लड कैपिलरीज से लाइंड होती है। लाइन मतलब उसमें बहुत सारी ब्लड कैपिलरीज प्रेजेंट होती हैं। देख रहे हो, ये देखो इसमें ऑक्सीजन आ रही है और CO2 यहां से बाहर जा रही है। तो ये एल्वियोलाई इतनी एक्सेस अमाउंट में प्रेजेंट होते हैं ना कि ये एल्वियोलाई को अगर आप खोलोगे ना, एक एक करके खोलोगे ना अपने एल्वियोलाइज को, तो एक टेनिस का कोर्ट बन सकता है आपका, टेनिस का कोर्ट। इतनी सारी एल्वियोलाई आपके लंग्स में प्रेजेंट होती है जिसकी वजह से बहुत एक्सेस अमाउंट में आप एयर इनहेल कर सकते हो और CO2 को एक्सहेल आउट कर सकते हो। तो क्या आंसर था? एल्वियोलाई, जो सरफेस एरिया बढ़ाता है एक्सचेंज ऑफ गैसेस का। Moving on to the next question which is again the 4 marker question, जो कि आप एग्जाम में 5 से 7 मिनट लोगे, लेकिन स्प्रिंट में आपको सिर्फ मैं 5 मिनट का टाइम दे रही हूँ। तो what is the fate of glucose molecule in anaerobic respiration in yeast and lactobacillus bacteria and aerobic respiration in human cells. इसके साथ साथ आपको इसकी केमिकल इक्वेशन भी लिखनी है। क्या लिखना है? इसकी केमिकल इक्वेशन भी लिखनी है कि पायरुवेट जब ब्रेकडाउन होता है आपका, पायरुवेट का जब ब्रेकडाउन होता है किसमें? एरोबिक एंड एनारोबिक रेस्पिरेशन में। एक एरोबिक रेस्पिरेशन हो जाता है हमारा जो कि हो रहा है ह्यूमंस में, और एक होता है एनएरोबिक रेस्पिरेशन जो कि हमारा होता है यीस्ट या फिर बैक्टीरिया, लैक्टोबैसिलस बैक्टीरिया। तब ग्लूकोज का फेट क्या होता है आपको पता है, ये जो पायरुवेट है ग्लूकोज पायरुवेट में ब्रेकडाउन होता है, ठीक है, ग्लूकोज हमारा पायरुवेट में ब्रेकडाउन हो रहा है और ये पायरुवेट फर्दर दो तरीके से ब्रेकडाउन हो सकता है, एरोबिक में और एनारोबिक में। तो एरोबिक में किस तरीके से ब्रेकडाउन होता है कोई बता सकता है मुझे? और एरोबिक रेस्पिरेशन कहाँ पे हो रहा होता है? यस, माइटोकॉन्ड्रिया में एरोबिक रेस्पिरेशन होता है, ठीक है। और जबकि ग्लूकोज पायरुवेट में कहाँ पर ब्रेकडाउन होता है? साइटोप्लाज्म में। ये जो ग्लूकोज से पायरुवेट में कन्वर्ट हो रहा होता है ना, ये साइटोप्लाज्म में हो रहा होता है, जबकि एरोबिक रेस्पिरेशन माइटोकॉन्ड्रिया में होता है, जिसमें क्या रिलीज होता है? और कार्बन डाइऑक्साइड प्लस क्या रिलीज होती है आपकी एनर्जी।
है ना, किसके फॉर्म में? एटीपी के फॉर्म में। और कितनी एटीपीज होती हैं? 38 एटीपीज होती हैं आपकी। जबकि एरोबिक रेस्पिरेशन में क्या होता है? एथेनॉल। अब यहाँ पर एनारोबिक रेस्पिरेशन हमारा मसल्स में नहीं पूछा है उसने, किसमें पूछा है? यीस्ट में पूछा है। किसमें पूछा है? यीस्ट। तो एथेनॉल रिलीज होता है और क्या रिलीज होता है? कार्बन डाइऑक्साइड प्लस एनर्जी। किसके फॉर्म में? एटीपी के फॉर्म में। कितनी एटीपी होती है? सिर्फ 2 एटीपीज होती हैं। तो क्या हो गया आंसर? पायरुवेट जो 3 कार्बन मॉलिक्यूल है वो बनता है ग्लूकोज में से ग्लाइकोलिसिस प्रोसेस में, और एनारोबिक रेस्पिरेशन जो यीस्ट में हो रहा होता है उसमें क्या होता है? ग्लूकोज पहले पायरुवेट में ब्रेकडाउन हुआ, ये पायरुवेट ने फर्मेंटेशन का प्रोसेस परफॉर्म किया, जो मैंने बताया था कि पायरुवेट जब एनारोबिक रेस्पिरेशन के थ्रू आपका एथेनॉल में कन्वर्ट होता है, इस प्रोसेस को हम फर्मेंटेशन बोलते हैं, जबकि इस प्रोसेस को हम ग्लाइकोलिसिस बोलते हैं। ठीक है, इस प्रोसेस को ग्लाइकोलिसिस कहते हैं जो ग्लूकोज से पायरुवेट में कन्वर्ट हो रहा है। फिर आपका एथेनॉल बनता है, कार्बन डाइऑक्साइड और एनर्जी रिलीज होती है किसके फॉर्म में? एटीपी के फॉर्म में। जबकि एरोबिक रेस्पिरेशन में क्या होता है? कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर और एनर्जी प्रोड्यूस होती है। कितने एटीपी प्रोड्यूस होते हैं? 38 एटीपी। और ये होता है माइटोकॉन्ड्रिया में, जबकि ये वाला प्रोसेस होता है आपका किसमें? साइटोप्लाज्म में। आया समझ में कि नहीं आया? ये वाला प्रोसेस साइटोप्लाज्म में हो रहा होता है, ये वाला प्रोसेस माइटोकॉन्ड्रिया में हो रहा होता है। तो एरोबिक रेस्पिरेशन में कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर और एनर्जी रिलीज होती है, जबकि एनारोबिक रेस्पिरेशन में ethanol, carbon dioxide plus energy release होती है, जो कि यीस्ट या फिर लैक्टोबैसिलस में होता है। तो इसी तरीके से पूरा लिख करके आना है आपको एग्जाम में, और ऐसे ही रिएक्शंस वहां पे लिख करके आनी ताकि फुल नंबर मिले भाई। ठीक है, पहले ही आगाह कर रही हूं तुम लोग को। चलो moving on to the next question कि explain how the air is inhaled and exhaled during breathing in humans. Humans में एयर इनहेल और एक्सहेल कैसे होती है, तो ये आप मुझे कैसे बताओगे? 5 मार्कर क्वेश्चन है। तो उसको सॉल्व करने का तो सबसे पहला तरीका क्या होगा कि डायग्राम ड्रॉ करोगे। क्या करोगे? डायग्राम ड्रॉ करोगे, और दूसरा पार्ट हो जाएगा इसको एक्सप्लेन करोगे कि इनहेलेशन और एक्सहेलेशन कैसे होती है। ठीक है, फिर इसके बाद इस आंसर को एक्सप्लेन करोगे। सबसे पहले क्या बनाओगे? डायग्राम बनाओगे। डायग्राम के बाद उसको एक्सप्लेन करोगे कि ये प्रोसेस पूरा होता कैसे। तो देखो होता कैसे है मैकेनिज्म ऑफ इनहेलेशन में। जैसे ही आपने एयर को सक किया अंदर, ठीक है, तो हमारा जो डोम शेप डायफ्राम होता है ना, यहाँ पे प्रेजेंट होता है, वो डोम शेप डायफ्राम क्या होता है? कॉन्ट्रैक्ट हो जाता है। कॉन्ट्रैक्ट होने की वजह से ना हमारी जो चेस्ट कैविटी होती है ये बाहर की तरफ आ जाती है। चाहे तो ट्राई करके देख लो, देखो चेस्ट कैविटी बाहर आ गई। चेस्ट कैविटी बाहर आने की वजह से उसमें एयर, मतलब उसका जो एयर का सरफेस एरिया होता है वो बढ़ जाता है। सरफेस एरिया इंक्रीज होने की वजह से आपकी एयर जो आपने इनहेल की होती है वो उसके अंदर फिल हो जाती है। जबकि एक्सहेलेशन में क्या होता है, आपका जो ये डोम शेप डायफ्राम होता है ना, यहाँ प्रेजेंट होता है, ठीक है। ये डोम शेप डायफ्राम ना रिलैक्स कर जाता है। रिलैक्स करने की वजह से ना ये ऐसे यू शेप का बन जाता है। रिलैक्स होगा तो ये ऐसा यू शेप का बन जाएगा, और जब कॉन्ट्रैक्ट होता है तो ये ऐसे हो जाता है। इसी के ऊपर हमारे लंग्स ना ऐसे होते हैं, लंग्स बने होते हैं, ऐसे लंग्स सीटेड होते हैं आपके, ठीक है, इसी तरीके से, ठीक है, लंग्स होते हैं। तो जब आपका रिलैक्स कर जाता है ना तो आपके लंग्स की जो कैविटी होती है वो कम हो जाती है। तो कम हो जाती है तो जितनी एयर उसके अंदर भरी होती है वो हम एक्सहेल आउट कर देते हैं। तो क्या प्रोसेस होता है, जैसे ही आपने एयर को इनहेल किया तो आपका जो थोरैक्स होता है, ये चेस्ट कैविटी होती है, ये बाहर की तरफ मूव करने लगती है, जिसकी वजह से एयर प्रेशर आपकी चेस्ट कैविटी के अंदर कम हो जाता है और एयर हमारे लंग्स के अंदर फिल हो जाती है नॉस्ट्रल्स के थ्रू। एक्सहेलेशन में क्या होता है कि डायफ्राम जो होता है वो रिलैक्स कर जाता है, अपवर्ड मूव कर जाता है, जिसकी वजह से चेस्ट कैविटी कम हो जाती है और एयर जो इसके अंदर भरी होती है वो बाहर निकल जाती है। एक बात बताओ, छोटी सी जगह होगी तो फिट नहीं हो पाओगे, तो ऐसे ही छोटी सी चेस्ट कैविटी होगी तो उसके अंदर एयर नहीं फिल हो पाएगी, लेकिन अगर बड़ी सी जगह होती है तो आप उसके अंदर आराम से बैठ सकते हो। तो ऐसे ही लंग्स के अंदर जब ज्यादा जगह होगी तो एयर उसके अंदर भर जाएगी। बस सिंपल ये लिखना था, ठीक है। चलो moving on to the next round, जो कि है हमारा फ्रीजिंग राउंड। कैसा राउंड है हमारा? फ्रीजिंग राउंड है ही, दांत कटकटाने वाला। तो बी रेडी, आपके दो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आने वाले हैं जो कि आपके रिपीटेड क्वेश्चंस में से हैं और आ सकते हैं। क्या आ सकते हैं? आ सकते हैं। रेडी, गेट सेट रेडी पो। चलो, तो how is oxygen and carbon dioxide transported in human beings? Oxygen और कार्बन डाइऑक्साइड ट्रांसपोर्ट कैसे होती है ह्यूमन बींग्स में? ये 3 मार्कर का क्वेश्चन है आपका, जिसमें मैंने आपको सिर्फ 2 मिनट का टाइम दिया है, तो मुझे जल्दी से ये सॉल्व करके दिखाओ कि हमारा ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड हमारी बॉडी में ट्रांसपोर्ट कैसे होती है। देखिए मुझे कौन कौन इसका आंसर एकदम सही देता है। अब तक तो I think so अब तो ये फ्रीजिंग कोल्ड रहा नहीं होगा, क्योंकि मैम ने इतना एक्सप्लेन कर दिया इससे पहले। अब इतना एक्सप्लेन करने के बाद तो आपको ये क्वेश्चन एकदम हलवा लग रहा होगा भाई, है ना, लड्डू क्वेश्चन। देखें चलो, तो एक्सचेंज ऑफ गैसेस क्या होता है ना, मोस्ट ऑफ the gases जो होती है वो ऑक्सीजन किसके फॉर्म में होती है, ट्रांसपोर्ट ऑक्सी हीमोग्लोबिन के फॉर्म में। किसके फॉर्म में? ऑक्सी हीमोग्लोबिन के फॉर्म में, ठीक है। जबकि जो आपका कार्बन डाइऑक्साइड होता है ना, वो 3 तरीके से ट्रांसपोर्ट होता है। एक तो डिसॉल्व्ड फॉर्म में ट्रांसपोर्ट होता है, ठीक है, एक डिसॉल्व्ड फॉर्म में, एक बाइकार्बोनेट्स के फॉर्म में ठीक है, एक कार्बोनेट के फॉर्म में और एक आपका उसके फॉर्म में, कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन के फॉर्म में, कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन के फॉर्म में। मोस्ट ऑफ the जो होता है ना वो कार्बोनेट के फॉर्म में ट्रांसपोर्ट होता है। मतलब 70% आपका जो कार्बन डाइऑक्साइड होता है वो ब्लड में कार्बोनेट के फॉर्म में डिसॉल्व होता है। भाई कार्बन डाइऑक्साइड के ना नखरे हैं कि मैं तो ऐसे ट्रांसपोर्ट होऊंगा ही नहीं भाई, मैं पूरा फ्लेक्स मारूंगा, मैं तो तीन तरीके से ही ट्रांसपोर्ट होऊंगा। तो ऑक्सीजन बेचारा बहुत सीधा सा बच्चा है मेरी तरह एकदम, ठीक है, तो वो सिर्फ ऑक्सी हीमोग्लोबिन के फॉर्म में ट्रांसपोर्ट होता है। टिश्यूज के बाद रीच करने के बाद higher concentration to lower concentration move करता है। और कार्बन डाइऑक्साइड जो होती है हमारे सेल्स में बनी होती है, वो हायर कंसंट्रेशन से लोअर कंसंट्रेशन में आने में ब्लड में आ जाती है और डिफ्यूज होकर के ब्लड के थ्रू क्या लंग्स में जाती है। लंग्स में ऑक्सीजन आने के बाद वो हम एक्सहेल आउट कर देते हैं। लेकिन कार्बन डाइऑक्साइड मेनली तीन तरीके से ट्रांसपोर्ट होती है, एक कार्बोनेट के फॉर्म में, एक डिसॉल्व्ड फॉर्म में और एक कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन के फॉर्म में, जिसमें से 70% जो होता है ना कार्बन डाइऑक्साइड वो कार्बोनेट के फॉर्म में ही ट्रांसपोर्ट होता है हमारा। तो ये याद रखना, ठीक है। चलो moving on to the last and the most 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 utmost important question है ये आपका, तो प्लीज इसको मत भूल करके आना। What are the different ways in which glucose is oxidized to provide energy in various organisms? अब आप मुझे वो प्रोसेस सारे बताओ कि जिसमें ग्लूकोज आपका ऑक्सीडाइज होता है एनर्जी के फॉर्म में और कितने तरीके से वो ऑक्सीडाइज हो सकता है, आप मुझे ये बताओ। तो हमने अभी जस्ट पढ़ा था कि पहले तो सबसे पहले क्या होता है, अब मैं पेन चेंज कर लेती हूँ कि ये जो ग्लूकोज है हमारा, ठीक है, ये ग्लूकोज सबसे पहले किस में कन्वर्ट होता है, पायरुवेट में, ठीक है। ये प्रोसेस को हम ग्लाइकोलिसिस भी बोलते हैं और ये कहाँ पर होती है, हमारी साइटोप्लाज्म में होती है। ये प्रोसेस कहाँ हो रहा होता है, साइटोप्लाज्म में, ठीक है। अब ये पायरुवेट ना तीन तरीके से ब्रेक डाउन होता है। कैसे? एक ब्रेकडाउन होता है इसका O2 के प्रेजेंस में, प्रेजेंस ऑफ O2, किसकी प्रेजेंस में, प्रेजेंस ऑफ O2 में। और ये किसमें हो रहा होता है, ये हमारा माइटोकॉन्ड्रिया में होता है। किसमें होता है, माइटोकॉन्ड्रिया में, ठीक है। किसमें होता है ये, माइटोकॉन्ड्रिया में। और क्या पायरुवेट किसमें कन्वर्ट होता है फिर, yes, carbon dioxide plus water plus energy आपकी जो कि होती है ATP, ठीक है। तो एक ये प्रोसेस हो गया। दूसरा होता है आपका in the absence of oxygen. और पायरुवेट किसमें हो रहा है, एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन। और ये ना, ये भी साइटोप्लाज्म में होता है और किसमें होता है, यीस्ट में होता है। किसमें होता है, यीस्ट में होता है। इसमें क्या बनता है हमारा, एथेनॉल बनता है, जिसको हम फर्मेंटेशन प्रोसेस भी बोलते हैं। क्या बनता है, एथेनॉल बनता है, प्लस कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज होती है, प्लस एनर्जी रिलीज होती है ATP के फॉर्म में। और ये जो प्रोसेस हो रहा होता है ये किसमें हो रहा होता है, यीस्ट में, वो भी कहाँ पे, साइटोप्लाज्म के अंदर। किसमें होता है, साइटोप्लाज्म के अंदर, ठीक है।
एक प्रोसेस होता है वो भी एनारोबिक होता है लैक ऑफ ऑक्सीजन में, लेकिन वो हमारी किस में होता है, मसल सेल्स में। किस में होता है, मसल सेल्स में होता है, ह्यूमन बींग्स में ही होता है। जब हमने बहुत भारी एक्सरसाइज कर ली होती है ना, तब ऑक्सीजन की कमी की वजह से ये एनारोबिक रेस्पिरेशन होता है, जिसमें क्या क्या बनता है हमारा, लैक्टिक एसिड। ये लैक्टिक एसिड जब हमारे मसल्स में कलेक्ट हो जाता है तभी हमको मसल क्रैम्प्स आते हैं, मसल्स में दर्द होता है। तो मसल सेल्स में होता है लैक ऑफ ऑक्सीजन में। तो किस तीन तरीके से हमारा ग्लूकोज ऑक्सीडाइज हुआ? सबसे पहले ग्लूकोज कन्वर्ट हुआ पायरुवेट में, किसमें, साइटोप्लाज्म में। इस प्रोसेस को हम ग्लाइकोलिसिस कहते हैं। अब पायरुवेट हमारा तीन तरीके से ब्रेक डाउन हो रहा है, presence and absence of oxygen में। एक प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन में माइटोकॉन्ड्रिया में हो रहा है प्रोसेस, जिसमें CO2, H2 और ATP release हो रहा है। ये मोस्ट ऑफ the animals और ह्यूमन बींग्स में ही होता है। दूसरा होता है मसल सेल्स में हो रहा होता है लैक ऑफ ऑक्सीजन में, जब हम भारी एक्सरसाइज कर लेते हैं, विगरस एक्सरसाइज, उसमें क्या प्रोड्यूस होता है, लैक्टिक एसिड प्लस ATP, वो भी सिर्फ 2 ATP होते हैं। उसके बाद तीसरा जो होता है आपका, वो होता है एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन में, जो कि यीस्ट में होता है और साइटोप्लाज्म में होता है। इसमें क्या रिलीज होता है, ethanol, carbon dioxide plus ATP। इसमें भी सिर्फ 2 ही ATP release होते हैं। तो ये तीन तरीके से हमारा ग्लूकोज क्या है, ये सारे प्रोडक्ट्स में कन्वर्ट हो रहा है। ठीक है, I hope सबको ये पूरा प्रोसेस समझ में आया होगा। और ये डायग्राम तो भाई जैसे मैंने बनाया था जरूर बना करके आना ये पूरा टेबल, क्योंकि 5 नंबर का क्वेश्चन है। एक्सप्लेन करने के साथ साथ आपको ये डायग्राम भी बनाना पड़ेगा, तो मेक श्योर कि डायग्राम तो आप जरूर बना के जाओ। I hope आपको ये पूरा सेशन पसंद आया होगा, तो प्लीज लाइक कर देना, शेयर कर देना अपने फ्रेंड्स के साथ, और सब्सक्राइब तो चैनल को जरूर कर देना ताकि कोई भी अपडेट आपसे मिस ना हो, कोई भी मेरा सेशन या बाकी सारे टीचर्स का सेशन आपसे मिस ना हो। अपार्ट फ्रॉम this, आपके लिए एक होमवर्क का क्वेश्चन है कि why do walls of the trachea do not collapse when there is a less air in it. तो मुझे ना कमेंट सेक्शन में इसका आंसर जरूर पढ़ के बताना कि क्या होगा इसका आंसर, क्योंकि मैं आप सबके कमेंट्स ना पर्सनली जरूर पढ़ती हूँ। ठीक है, मैं पर्सनली जरूर पढ़ती हूँ, भले रिप्लाई आपको नहीं आए क्योंकि थोड़ा सा इंसान बिजी होता है, बट मैं मेक श्योर करूंगी कि अब मैं आपको रिप्लाई करूं और आपके सारे सबके कमेंट्स तो मैं जरूर पढ़ती हूँ। तो ये सारे हमारे आपके फेवरेट टीचर्स के शॉर्ट्स के चैनल जिसमें आप 60 सेकंड्स में अपनी चीजों को रिवाइज कर सकते हो, तो मेक श्योर आप इन सारे चैनल्स को भी सब्सक्राइब कर दो और वेदांतु 9th and 10th channel को तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। और ये है आपका टेलीग्राम का लिंक। जो भी सारे मेरे प्यारे से नए बच्चे थे जिनको नहीं पता कि ये सेशन के नोट्स कहाँ से ले, तो ये टेलीग्राम का लिंक है जो आपके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल होगा। इस सेशन से रिलेटेड आपको पीडीएफ इसी टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी, तो आप इसको जरूर ज्वाइन कर लेना, भूलना मत। ठीक है, होप हम फिर मिलेंगे चलते चलते, बाय बाय।